हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है adda247 पे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आप सभी को हैप्पी गणेश चतुर्थी। और सो गाइस आ जाइए फटाफट आते हैं और हम लोग आज हम लोग डिस्कस कर रहे वाले हैं कि वाई इन न्यूज़। दोस्तों वाई इन न्यूज़ में आज का जो हम लोग का टॉपिक है डुगोंग है। जैस-, जैसे कि आपको पता होगा गाइस, डुगोंग जिसको sea cow के नाम से जाना जाता है। उससे पहले दोस्तों इसको जाने से पहले आपको बता दें कि गाइस सेशन को लाइक और शेयर बिल-, करना बिल्कुल नहीं भूलना आप, आप लोगों ने। और दोस्तों जो हमारे नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि लाइव नोटिफिकेशन को मिलता रहे। सो गाइस फटाफट आ जाइए, जल्दी जल्दी आ जाइए सबके सब लोग और हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। गाइस आज हम लोग आपसे बात करने वाले हैं, जैसे कि आपको पता आएगा क्या, और वो हम बात कर रहे हैं डुगोंग के बारे में। गाइस डुगोंग जो आपको बता दें साइरेनिया प्रजाति का एकमात्र कह सकते हो एक्वाटिक एनिमल है, जिसको अब ये कह लो आपकी, जिसको हम लोग sea cow के नाम से भी जानते हैं। क्या बोलते हैं इनको? सी काउज। गाइस आपको याद ना, सी काउज के नाम से इनको जाना जाता है। और गाइस ये इसलिए भी न्यूज में है क्योंकि इंडिया में पहला इनका कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है। कहां पर? तमिलनाडु के पाक बे में। जी हां दोस्तों, तमिलनाडु में एक जगह है गल्फ ऑफ मन्नार, एक जगह है पाक बे, ठीक है। उन जगहों, उस जगह पर इसका एक रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है। इसको बचाने की एक मुहिम चलाई जा रही है, कह सकते हो आप इस तरह से कुछ, ठीक है दोस्तों। एक चीज और आपको बता दें इसके बारे में, क्या डुगोंग के बारे में एक चीज और जान जाना आप लोगों ने। Guys dugong according to W I I, guys wild life, ठीक है, आ, wild life, Indian wild life institute के द्वारा अगर हम बात करें, इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो पूरे वर्ल्ड में लगभग 200 से 250, 200 से 250 डुगोंग हैं और जिनमें से अकेले, जिनमें से अकेले लगभग 150 डुगोंग किस जगह पर है तो पाक बे में है दोस्तों। यानी कहने का मतलब जहां पर ये कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है वहां पर अकेले 150 बचे हुए हैं। तो दोस्तों देखते हैं इसके बारे में। और गाइज वाई इन न्यूज की बात करें डुगोंग के बारे में तो गाइज आप यहां पे ध्यान से सुनना आप लोगों ने। The Tamil Nadu state government will be setting up dugong conservation reserve in the Palk Bay. Guys Palk Bay एक जगह एक्चुअली, आपको वहां पर इसका एक कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है, ठीक है। अबाउट डुगोंग के बारे में देखना गाइज, डुगोंग जिसको डुगोंग डुगून ऐसे के नाम से भी जाना जाता है, इसे इज अ मरीन मैमल। दोस्तों marine mammal and commonly known as sea cows. दोस्तों इनको सी काउज के नाम से जाना जाता है। It is the only living species of the order Sirenia या साइरेनिया। गाइस साइरेनिया को, आ, sea cow का कहा जाता था, उसकी प्रजाति का एकमात्र, एकमात्र स्पीसीज है क्या ये डुगोंग, जो विलुप्त होने की कगार पर है, इंस्टिंक्ट होने का के कगार पर है दोस्तों, इसलिए ये न्यूज में है और इसी के लिए इसका कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है। गाइस यहां पे लिखा हुआ है दे ग्रेज, ये चरते हैं on sea grasses, sea grasses को in the, uh, shallow coastal water of the Indian and western Pacific Ocean.
तो दोस्तों ये सी ग्रास, अब आपको बता दें यहां पे रीजन पूछा जाएगा क्या हो रहा है भैया, क्यों ये विलुप्त हो रहे हैं, क्या रीजन है इनको खत्म होने के पीछे रीजन क्या है। तो दोस्तों आपको बता दें इनकी हैबिटेट की बात करते हैं पहले। तो दोस्तों इनकी हैबिटेट कहां पर है, तो गाइस यहां पर है गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, ये देखे जहां जाते हैं, they are seen in the Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Palk Bay and Andaman and Nicobar Island. Guys Gulf of Mannar बिल्कुल ये श्रीलंका आपको दिख रहा है, ये इंडिया का कोस्टल एरिया है और इसी यही पर यही है आपका क्या, गल्फ ऑफ मन्नार है दोस्तों। और यहां पर आपका पाक बे, इसके कुछ ही दूरी पर पाक स्ट्रेट है, पाक जल डमरुस्थ, जल आ, क्या बोलते हैं, जल डमरुस्थल ऐसे कुछ करके बोलते हैं यहाँ पे पाक स्ट्रेट। और ये गल्फ ऑफ मन्नार, यहां पर ये देखने को, यहां सबसे ज्यादा देखा गया इनको, किनको, तो गाइस सी काउस को। दोस्तों इनके प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो यहां पे जब भी किसी एनिमल, जो एनिमल विलुप्त होते हैं, इंस्टिंक्ट होते हैं, उनका नाम यहां पे आता है किसके अंडर में, आईयूसीएन, जिसका पूरा नाम है International Union for Conservation of Nature. Hi Purnata, hello बच्चे, good afternoon, good afternoon. IUCN जिसका हेडक्वार्टर कहां पे, ग्लैंड स्विट्जरलैंड, आपको याद करना है ग्लैंड स्विट्जरलैंड। दोस्तों आपने नाम सुना होगा कोवाला, कोवाला, पैंगोलिन, प्लैटिपस, ये सभी, ये सभी मेरे दोस्तों इसकी किसके अंडर में रेड लिस्ट है, तो आईयूसीएन। जो जानवर आईयूसीएन के लिस्ट में, रेड लिस्ट में होते हैं, सो दोस्तों वो हमेशा न्यूज में रहते हैं। क्यों? क्योंकि गाइस वो संकटग्रस्त, ऐसे याद करना, वो कह सकते हो विलुप्त होने पर या इंडेंजर्ड स्पीसीज में काउंट होते हैं, तभी आईयूसीएन उनको रेड लिस्ट में काउंट करती है। तो आपको याद रखना है दोस्तों, ये आईयूसीएन में क्या है, थ्रेटेंड स्पीसीज में रेड लिस्ट है गाइस, याद रखना, यानी कि संकटग्रस्त प्रजातियों में इसको रेड लिस्ट किया गया, यानी बहुत जल्दी ये विलुप्त हो जाने वाले हैं। ठीक है गाइस, अभी थ्रेट्स क्या रीजन है इनको खत्म होने के पीछे, रीजन क्या है दोस्तों, इसके रीजन है loss of sea grass habitat, यानी जो समुद्री घास है इनकी क्या, इनकी जो अधिकता हुआ करती थी वो खत्म होते जा रहे हैं। भाई जब वो खत्म हो जाएगा, समुद्री घास ही नहीं रहेंगे तो वो खाएंगे क्या फिर। तो दूसरा है water pollution. Guys I think सबको दिख रहा होगा यहाँ पे सबसे बड़ा रीजन है water pollution. Guys I think सबको जानते होंगे, मछलियों को मरने के पीछे भी यही रीजन रहा है, वाटर पोल्यूशन। तो गाइज आपको ये ध्यान रखना है, वाटर पोल्यूशन इसका भी एक रीजन है। Collision of collision with the boats, यानी कि आपने देखा होगा जब एक बोट दूसरे बोट से लड़ती है तो आपने देखा होगा उस बोट का जो फ्यूल ईंधन होता है या फिर ईंधन से भरा हुआ जो भी चीज है, तो आपने देखा होगा तैरने लगती है। और आपने गौर किया होगा जब कोई बोट एक दूसरे से आपस में लड़ती है, एक्सीडेंट होता है, आपने देखा होगा ऑयल वगैरह पूरा इस सरफेस पे आ जाते हैं और बहुत सारी मछलियां जो होती हैं वो डेथ कर जाती हैं, मर जाती हैं। एग्जैक्टली श्वेता, या एग्जैक्टली, ठीक है। और guys they entangle accidentally in fishing nets. और गाइस आपको पता होगा जब जो शिकारी यानी कि जो uh, मछुआरे होते हैं, जो फिशिंग नेट्स होता है, उसमें ये बेचारे गलती से भी फंस जाते हैं और इस वजह से ये मर जाते हैं। सो गाइस कहने का मतलब क्या, ये ये सब खतरा है इनके लिए, किसके लिए, तो आपको बार बार बोल रहे हैं सी काउस के लिए गाइस। किसके लिए? सी काउस के लिए दोस्तों।
और गाइज ये प्रोडक्शन है आ, इनके आईयूसीएन के रेड, और ये हैबिटेट इनका क्या है, तो ये कहां कहां पाए जाते हैं, तो हमने आपको बताया था पूरे वर्ल्ड में 200 से 250 हैं, जिसमें से अकेले 150 तो इंडिया में ही आपको देखने को मिल जाएंगे सी काउस को, यानी जिनका नाम क्या है, डुगोंग। क्या नाम है उनका, डुगोंग। आई होप सो कि गाइज आपको क्लियर होगा ये चीज, सभी चीजें। और दोस्तों आपको फिर से बोल रहे हैं, यहां से इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, important point for exam, important point for exam या फिर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है, कौन कौन से पॉइंट्स हैं, यहां पे ध्यान रखना। गाइस इसका कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है, क्या लगाया जा रहा है, कंजर्वेशन रिजर्व लगाया जा रहा है, कहां पर लगाया जा रहा है ये मैटर करता है। तो दोस्तों आपको याद रखना पाक बे, पाक बे कहां पर कौन सी गवर्नमेंट लगा रही है, तमिलनाडु, ये आपको ये भी याद रखना है, तमिलनाडु गवर्नमेंट लगा रही है। दूसरा पॉइंट अगर हम बात करें दोस्तों, डुगोंग, डुगोंग को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, आपको याद है सी काउस के नाम से जाना जाता है। किस नाम से, सी काउस के नाम से। दोस्तों ये थ्रेटेंड रेड लिस्ट में किस ऑर्गेनाइजेशन के रेड लिस्ट में है, तो आपको याद रखना आईयूसीएन के रेड लिस्ट में। किस लिस्ट में है, IUCN, International Union for Conservation of Nature. ठीक है, सो गाइज आपको ये सारी पॉइंट्स आपको याद रखने हैं यहां से। आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया दोस्तों सभी चीजें। ठीक है, इनके हैबिटेट ये कहां कहां पाया जाते हैं, यानी कहां कहां देखा गया इनको इंडिया में, तो Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Palk Bay, Andaman Nicobar, ये देखने को पाए गए हैं। गाइज ये आई थिंक आप सबको पता होगा, ये और ये न्यूज है कि वाई इन न्यूज, क्यों न्यूज में है, क्यों समाचार में है। एंड गाइज और यहां पे देखो एक डिड यू नो करके आता है, क्या क्या आप जानते हो dugongs eat up to 110 pounds of sea grass each day, यानी कि लगभग 55 किलो घास खा जाते हैं। कौन, ये एक सी काउज। तो दोस्तों फिलहाल आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, ये कुछ यूनिक होगा आपके लिए, नया रहा होगा और कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा यहां से इनफैक्ट। और गाइज अगर आपके एग्जाम में, अगर आपको कोई भी एग्जाम होता है तो आप इनको याद रखना है। इनफैक्ट जी हाँ, डुगोंग नाम है, study banking sir dugong, dugong जिनको सी काउस के नाम से जाना जाता है। एनीवे दोस्तों आपको बता दें गाइज, आज रात में 10 बजे वाले सेशन में जुड़ना ना भूलिएगा मेरे दोस्तों। और रात वाले सेशन में आज हम लोग डिस्कस करेंगे करंट बैंकिंग अवेयर, यानी कि ऐसे कह सकते हो आप कि वो बैंकिंग अवेयरनेस दोस्तों, वो बैंकिंग हम लोग डिस्कस करेंगे जो लास्ट फोर मंथ का होगा। ऐसे कर लो last four month guys, last four months banking banking awareness, यानी जिसको हम लोग फाइनेंशियल अवेयरनेस बोलते हैं गाइस, आप इसको फाइनेंशियल अवेयरनेस भी कर सकते हो। ये हम लोग आज रात में 10 बजे वाले डिस्कस करेंगे गाइस, ठीक है। तो दोस्तों जुड़ना ना भूलिए रात के 10 बजे वाले सेशन को। और आज का सेशन अच्छा होने वाला है, क्यों? क्योंकि आज के सेशन को जब तक पूरा हमारा कंप्लीट नहीं हो जाएंगे, जितना क्वेश्चन मेरे पास है तब तक हम लोग छोड़ेंगे नहीं, गिव अप नहीं करने वाले। सो दोस्तों रात के 10 बजे वाले सेशन में बार बार बोल रहे हैं, 4 मंथ का फाइनेंशियल अवेयरनेस हम लोग आपसे डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय, टेक केयर, हर हर महादेव। दोस्तों आप सभी अपना ख्याल रखना और हैप्पी गणेश चतुर्थी, ठीक है। Thank you guys, bye, take care.